हेलो बच्चों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं LAWS OF CHEMICAL COMBINATION। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं इसका मतलब क्या होता है, ये लॉ क्या देता है, क्या बताता है अपने को। तो कभी भी कंपाउंड का फॉर्मेशन कैसे होता है, जब दो या दो से अधिक एलिमेंट आपस में रिएक्ट करते हैं और रिएक्ट करके कंबाइन होके एक प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करते हैं जिसे हम कंपाउंड जनरली बोलते हैं। तो वो कंपाउंड जो बना वो किस तरीके से बना, दैट मीन्स कि जो रिएक्शन हुआ, दैट इज रिएक्टेंट पार्ट जो है उसका मोल रेशियो क्या था, उसका वॉल्यूम रेशियो क्या था, उसका मॉलिक्यूल क्या था, उसके मास के बारे में क्या बातें होने वाली है, ये सब बातें LAWS OF CHEMICAL COMBINATION में पढ़ेंगे। तो साइंटिस्ट जब रिएक्शन परफॉर्म किए तो उन्होंने बहुत सारे, अ, ऑब्जर्वेशन देखे और उसके बेसिस पे उन्होंने लॉज दिए, जिसमें सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं that is law of conservation of mass. ये दिया था लवाइजर ने। अब इसने क्या बताया था ये देखते हैं। नाम ही है कंजर्वेशन ऑफ मास, मतलब कि मास क्या होने वाला है, कंजर्व होने वाला है। तो मैं पहले आपको समझा देता हूँ और रिएक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से समझा रहा हूँ क्योंकि इस चैप्टर में रिएक्शन का ही काम आने वाला है। हालाँकि उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने इससे पहले के लेक्चर्स देख रखे होंगे, अगर नहीं भी देखा है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपको मोल्स फाइंड आउट करने आता है तो ये बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। जैसे मान लो कोई रिएक्शन है और ए है और ए जो है रिएक्ट कर रहा है और रिएक्ट करके बी दे रहा है। तो ए का हमने अगर मान लो डब्ल्यू ग्राम लिया है तो ये जो मास है ए का, रिएक्टेंट का, during the whole reaction constant रहेगी। मान लो ए जो है रिएक्ट करके कंप्लीटली कन्वर्ट हो जा रहा है बी में, तो अपन बी का भी जो बताएँगे वो वेट होगा डब्ल्यू ग्राम। मतलब mass can neither be created nor be destroyed, मतलब मास को हम ना ही क्रिएट कर सकते हैं और ना ही उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, बस उसको हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर रिएक्टेंट टोटली किसमें कन्वर्ट हो रहा है, बी में, प्रोडक्ट में। तो यही लिखा हुआ है, this law states that the matter can neither be created nor be destroyed. अब ये मैटर क्या होता है, matter is anything which can occupy space and have have mass. जैसे मान लो जो आप जिस पेन से पढ़ रहे हो, जो फोन देख रहे हो, ये सब मैटर है, है ना। कोई भी ऐसी चीज जो स्पेस ऑक्यूपाई करे और जिसका कुछ मास हो उसे हम मैटर कहते हैं। और रिएक्शन में जो भी रिएक्टेंट का मास होगा वो आफ्टर प्रोडक्ट इक्वल ही होगा। मतलब इससे हम लोग सिर्फ ये समझ रहे हैं कि mass can neither be created nor be destroyed. अब इसको एग्जांपल से देखते हैं जो लेवोइजर ने किया था, कंबशन रिएक्शन से किया था। कंबशन का मतलब क्या होता है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में किसी को भी बर्न कर देना। जैसे मान लो कार्बन है और ये कार्बन की रिएक्शन हुई O2 के साथ, और O2 के साथ रिएक्शन हुई तो बन गया CO2। अब यहाँ पर समझेंगे, अगर कार्बन का वेट देखें तो 12 ग्राम होता है, O2 का देखें तो एक ऑक्सीजन का 16 ग्राम, तो दो के कितने हो गए 32 ग्राम। तो वेट ऑफ अगर रिएक्टेंट की बात करें तो दोनों को ऐड करेंगे तो अपने को 44 ग्राम आएगा।
अगर इस रिएक्शन में ये जो कार्बन और ऑक्सीजन है कंप्लीटली आपस में रिएक्ट करके प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहे हैं, तो प्रोडक्ट का 100% जो वेट होगा वो रिएक्टेंट के इक्वल ही होना चाहिए। तो चलो कैलकुलेट करते हैं। कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे 12 हो जाएंगे और दो ऑक्सीजन, तो यहाँ पर सिक्सटीन टू टू कर लेंगे। तो अगर इसको आप देखोगे कैलकुलेट करके तो आपको दिखेगा इसका भी 44 ग्राम आ गया, मतलब मास कंजर्व है। दैट इज वाई उन्होंने ये रिएक्शन को देख के बताया कि किसी भी रिएक्शन में जब अपन परफॉर्म कर रहे हैं तो रिएक्टेंट का जो मास है वो प्रोडक्ट के, अ, मास के इक्वल ही आ रहा है। तो और भी इसको हम दूसरे तरीके से समझ सकते हैं। ये तो एग्जाम्पल वन हो गया। दूसरा एग्जाम्पल क्या दे रहा हूँ वो समझते हैं। अगर आपने मोल्स के बारे में पढ़ रखा है तो बहुत अच्छा से समझ में आ जाएगा। जैसे मान लो कि एक रिएक्शन है O2 और यहाँ पे H2O। ये काफ़ी सोचने वाली भी बात है बच्चों कि हाइड्रोजन एक गैस है, ऑक्सीजन भी एक गैस है, लेकिन दोनों जब आपस में रिएक्शन करते हैं तो लिक्विड का फॉर्मेशन कर रहा है। ये सब ऑब्जर्वेशन, ये सब ऑब्जर्वेशन साइंटिस्ट ने की और उसके बेसिस पे बहुत सारे लॉज दिए हैं। तो चलो इसके बारे में देखते हैं। तो यहाँ पर मोलर रेशियो के बारे में बात करूंगा, जो मैंने पहले पढ़ा रखा है कि जो स्टोकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट होता है, जैसे H2 के जो पहले उसे हम लोग बोलेंगे स्टोकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, ये 2 है और ऑक्सीजन के पहले 1 है और H2 के पहले 2 है। तो इसका मोल रेशियो क्या हो जाएगा, 2, मतलब हाइड्रोजन के 2 मोल पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ऑक्सीजन के 1 मोल पार्टिसिपेट कर रहा है और वाटर का क्या मोल पार्टिसिपेट कर रहा है, 2 मोल। तो अब ये मोल के बेसिस पे समझा रहा हूँ। इससे पहले वाला एग्जांपल मैंने डायरेक्ट वेट के बेसिस पे समझा दिया, मास के बेसिस पे। अब मैं ये मोल के बेसिस समझा रहा हूँ कि हाइड्रोजन के 2 मोल पार्टिसिपेट कर रहे हैं और ऑक्सीजन का जब 1 मोल पार्टिसिपेट कर रहा है तब जाकर वाटर का 2 मोल बन रहा है। अब, अब, अब आपको प्रूफ करना है कि ये किस तरीके से law of conservation of mass को फॉलो कर रहा है। ठीक, तो हमें पता है कि N is equal to number of moles equal to given weight by molar mass होता है। अब इसके थ्रू अब यहाँ पे मोल्स दिए हुए हैं, सबका मोलर मास अपने को पता है, तो अपन क्या करेंगे, सबका वेट निकाल लेंगे। अगर वेट निकालें सबसे पहले वाले का, तो यहाँ पे देखो वेट इस वेट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, number of moles into molar mass. तो यहाँ पे सबसे पहले फाइंड आउट कर लेते हैं इसके मोल्स कितने हैं, 2, और मोलर मास क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन का 1 होता है और टोटल हाइड्रोजन 2 है, तो यहाँ पे 2 हो जाएगा, दैट इज 4। अब ऑक्सीजन का चेक करते हैं, तो ऑक्सीजन का क्या हो जाएगा वेट, मोल्स तो एक ही है और O2 है, दैट मीन्स 32, तो यहाँ पे हो गया 32, मतलब यहाँ पर 32 ग्राम है, यहाँ पे 4 ग्राम है, दोनों को जब आप ऐड करोगे तो आपको क्या दिखेगा, 36 ग्राम। इसका मतलब ये हुआ कि जो प्रोडक्ट में आपको दिख रहा है उसका भी वेट 36 ग्राम आना चाहिए, तब जाके अपन कह सकते हैं कि law of conservation of mass को फुलफिल कर रहा है। तो यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, W is equal to moles कितने हो गए 2, और अगर इसके मोलर मास की बात करें तो हाइड्रोजन 2 है और ऑक्सीजन कितने हैं 16, तो ऑक्सीजन एक है तो 16 ग्राम हो गया, तो 16 plus two eighteen, eighteen to two that is 36 gram. तो आपको यहाँ पे दिख रहा है कि मोल्स के थ्रू भी जब मैं फाइंड आउट किया तो यहाँ पर भी जो वेट है दोनों का सेम आ गया। मतलब ये बात कंफर्म हो गई उस समय के अकॉर्डिंग कि mass can neither be created nor be destroyed during the reaction. During the whole reaction जो रिएक्टेंट का मास होगा वो कांस्टेंट होगा थ्रू आउट द रिएक्शन। तो अब इसके बारे में क्या दिक्कत हुई? दिक्कत हुई जैसे आइंस्टाइन की एक थ्योरी थी, उसके बारे में देखेंगे। वो थ्योरी ये थी E is equal to M C square. E क्या है यहाँ पे? एनर्जी है, और एम क्या है? मास है। इसका मतलब क्या हुआ कि एनर्जी और मास का रिलेशन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल दिख रहा है। मतलब कि मास जो है इंटर कन्वर्टेबल है एनर्जी में, और एनर्जी किसमें इंटर कन्वर्टेबल है? मास में। मतलब ड्यूरिंग द न्यूक्लियर रिएक्शन, कौन सी रिएक्शन की बात कर रहा हूँ बस जानो अभी फिलहाल कि एक न्यूक्लियर रिएक्शन है, उस न्यूक्लियर रिएक्शन में क्या देखा गया कि मास जो है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है, और अगर मास एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है इसका मतलब ये हुआ law of conservation of mass को फुलफिल नहीं कर रहा, क्योंकि उसका mass of reactant is equal to mass of product होने वाला नहीं है। क्यों? क्योंकि मास जो है थोड़ा बहुत किसमें कन्वर्ट हो रहा है? एनर्जी में। तो ये लिमिटेशंस आ गई थी। जनरली अपने ये जो भी बातें होंगी ये न्यूक्लियर रिएक्शन में ही फुलफिल करेंगी। हम लोग यहाँ पर जो बात कर रहे हैं आपके एनसीईआरटी में भी इसके बारे में कोई लिमिटेशन नहीं दिया हुआ है, बस मैंने आपको थोड़ा सा आइडिया दे दिया। तो ये रहा law of conservation of mass. Next हम लोग पढ़ेंगे Law of definite proportion. तो Law of definite proportion जिसे प्रोस्ट ने दिया था, जिसे हम Law of definite composition भी कहते हैं, इस लॉ का कहना क्या था वो समझते हैं। A given compound always constant exactly the same proportion of its element by the weight irrespective of their source and method of preparation. इसका मतलब सिंपल लैंग्वेज में ये है कि अगर मान लो आपके सामने कल को एच टू ओ दिखता है, वो एच टू ओ या किसी नदी से आए हो, वो एच टू ओ या तो किसी टैप वाटर से हो, या वो एच टू ओ किसी केमिकल रिएक्शन से ही आपने क्यों ना बना रखा हो, मतलब कोई भी सोर्स क्यों ना हो, उसका जो वेट रेशियो होगा वो हमेशा वही रहने वाला है। जैसे अगर मैं एच टू ओ की बात करूं तो हाइड्रोजन इसमें कितना ग्राम है? 2 ग्राम, और ऑक्सीजन क्या है? 16 ग्राम। तो अगर आप इसका रेशियो निकालो एच इज टू ओ का, तो आपको क्या आएगा? Two is to sixteen, that is one is to eight आएगा। तो ये आप किसी भी तरीके से एच टू ओ क्यों ना बनाओ, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो रेशियो आने वाला है वो सब में यही आने वाला है। समझ में आ गया इसका मतलब? अब इसको हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। पहले इसको एक बार और अच्छे से क्लियर, क्लियर कर लो। जैसे अगर कल को आपसे कोई पूछे कि एच टू ओ का मोलर रेशियो क्या है, तो आप क्या बोलोगे कि हाइड्रोजन के 2 मोल्स दिए, दिए हुए हैं और हाइड्रो ऑक्सीजन के कितने मोल दिए हैं? 1 मोल। तो ये मोल हमेशा फिक्स रहेगा, या आप इसको वेट रेशियो से समझो तो कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं कि इसका आप जब वेट रेशियो निकालोगे तो आप कहीं से भी वाटर बनाओ वो यही रहने वाला है। तो इसको बहुत अच्छे से अपन एक एग्जाम्पल से समझते हैं।
अब देखो ये क्वेश्चन क्या बोलता है, 1.8 gram of water burn in oxygen giving 3 gram of its oxide. मतलब कि कोई मेटल है और वो मेटल किसके साथ रिएक्शन कर रहा है, ऑक्सीजन के साथ, और रिएक्शन करने के बाद उसका ऑक्साइड बना रहा है, और उसका ऑक्साइड कैसे बनेगा, एमओ। ठीक, अब यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि यहाँ पर अगर मेटल की बात करें तो यहाँ पे O2 है तो इसको बैलेंस करना पड़ेगा अपने को। तो बैलेंस करने का तरीका अपन क्या कर सकते हैं कि इसको अगर हम लोग कंसिडर कर लें एम टू ओ एन, ये 2 क्यों लिखा, क्योंकि ऑक्सीजन की दो वैलेंसी मेटल के पास जाने वाली है, है ना। तो ऑक्सीजन के आगे अपने को क्या करना पड़ेगा, एन बाई टू, तभी जाके एन आ जाएगा। देखो ये बैलेंस्ड हो गया एक तरीके से। तो कोई भी मेटल है ऐसा मैंने अभी मान लिया, और मेटल का जो वेट दिया हुआ है वो दिया गया है 1.8 ग्राम, और मेटल ऑक्साइड का जो वेट क्या दिया गया है 3 ग्राम। तो अब आप बताओ मेटल का वेट है 1.8 ग्राम, मेटल ऑक्साइड का है 3 ग्राम, तो वेट ऑफ ऑक्सीजन क्या हो जाएगा, वेट ऑफ ऑक्सीजन। तो वेट ऑफ ऑक्सीजन किस तरीके से निकालेंगे, 3 माइनस वन पॉइंट एट, इन दोनों को माइनस कर देंगे, जो बचा हुआ है वो किसका हो जाएगा, ऑक्सीजन का, तो हो जाएगा 1.2 ग्राम। अब अपने को क्या करना है, मेटल और ऑक्सीजन का, मेटल एंड ऑक्सीजन का रेशियो बना लेते हैं। ठीक, तो मेटल का क्या हो गया यहाँ पे 1.8 और ऑक्सीजन का क्या हो गया 1.2, डेसिमल हट जाएगा यहाँ से, यहाँ पे क्या हो गया सिक्स थ्री जा और सिक्स टू जा, that is three is to two का रेशियो आ रहा है। ठीक है, मेटल और ऑक्सीजन का, यहाँ से हमने ये देखा। अब क्या बोला है इसने कि 1.5 ग्राम, ध्यान से देखो 1.5 ग्राम ऑफ सेम मेटल, उसी मेटल को हम लोगों ने heated in a steam, steam का मतलब क्या हो गया वाटर, और उसमें जो ऑक्साइड बन रहा है दैट इज 2.5 ग्राम ऑफ ऑक्साइड। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे फिर से रिएक्शन लिख लेंगे, मेटल है, अब इस बार रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ नहीं होगा, किसके साथ हो रही है, एच टू ओ के साथ, और एच टू ओ के साथ जब रिएक्शन हो रही है तो फिर से ऑक्साइड बन रहा है, और जब ऑक्साइड बन रहा है तो जब भी मेटल वाटर के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या रिलीज करता है, हाइड्रोजन गैस। तो मान लेते हैं कि इसके एन मोल है। ठीक, तो अब अगर अपन इस तरीके से बनाए तो फिर से क्या लिखेंगे, टू एन, और यहाँ पे क्या लिख सकते हैं 2। इस तरीके से मैंने इसको क्या कर दिया, बैलेंस कर दिया। और जब इसको बैलेंस कर दिया तो अब यहाँ पे क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ था, अब देखते हैं। अब बोला था कि यहाँ पे 1.5 ग्राम इसका लिया हमने, और जो ऑक्साइड बना है वो क्या बना है 2.5 ग्राम। तो आप बताओ वेट ऑफ ऑक्सीजन क्या निकल के आ जाएगा, वेट ऑफ ऑक्सीजन जो हो जाएगा दैट इज 2.5 माइनस 1.5। अब यहाँ पे क्या आ गया 1 ग्राम। अब देखो यहाँ पर भी वही मेटल है, मेटल ऑक्साइड बन रहा है, यहाँ पर भी वही मेटल है, यहाँ पर भी मेटल ऑक्साइड बन रहा है। तो अगर लॉ ऑफ जो हम लोग पढ़ रहे हैं Law of definite proportion, अगर वो सही है, उसने जो बोला था वो सही है, तो इन दोनों का रेशियो सेम आना चाहिए। तो चलो यहाँ पर जो मेटल और ऑक्सीजन का रेशियो है वो निकाल लेते हैं। तो मेटल है 1.5 और ऑक्सीजन है 1, और अगर इसको हटाएंगे तो कुछ इस तरीके से आएगा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा three by two, that is three is to two.
अब देखो दोनों मेटल ने ऑक्साइड बनाया और जब भी मेटल ऑक्साइड दोनों का यहाँ पर क्या अपने को दिख रहा है, सेम है। मतलब ये हुआ कि Law of definite proportion सही है कि अगर कोई एलिमेंट किसी के साथ रिएक्शन करके कोई प्रोडक्ट बना रहा है तो वो किसी भी तरीके से क्यों ना बना रहा हो, उसका जो वेट रेशियो होगा वो सेम होगा। तो नेक्स्ट है Law of multiple proportion, जिसे दिया था डाल्टन ने और इसने उन्होंने क्या बोला था वो देखते हैं। इफ टू एलिमेंट्स कॉम्बाइन, मतलब दो एलिमेंट की बात है सबसे पहले, if two elements combine to form two or more different compounds, then the different masses of one element which combines with the fixed mass of the other is always bears a simple ratio. Simple ratio का मतलब हुआ डेसिमल में नहीं आने वाला है, और रेशियो जैसे वन इज टू टू आ गया, वन इज टू थ्री आ गया, है ना, टू इज टू फाइव आ गया, थ्री इज टू फोर आ गया, इस तरीके के रेशियो में आने वाला है। तो इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे मान लो कि सल्फर की रिएक्शन हुई ऑक्सीजन के साथ, और जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन हुई तो ऑक्साइड बना, और जो ऑक्साइड बना वो ऑक्साइड एस ओ टू भी बन सकता है और एस ओ थ्री भी बन सकता है। अब अगर मैं आपसे पूछूँ कि सल्फर यहाँ पर कितना है, तो आप बताओगे सल्फर का कितना हो जाएगा, 32 ग्राम ऑफ सल्फर प्रेजेंट है, और साथ ही साथ ऑक्सीजन कितना है, और 32 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन भी प्रेजेंट है यहाँ पे, क्योंकि हमें पता है कि एक ऑक्सीजन का 16 ग्राम होता है और सल्फर का तो एक, एक सल्फर का तो 32 ग्राम होता है 1 मोल का। अब यहाँ पर चेक करो तो यहाँ पे क्या है, 32 ग्राम ऑफ सल्फर, और यहाँ पर क्या है 16 to 3 that is 48 gram of oxygen, ये प्रेजेंट है। अब देखो क्या हुआ, सल्फर एंड ऑक्सीजन दोनों रिएक्ट किए, रिएक्ट करने के बाद दो कंपाउंड का फॉर्मेशन किए। तो क्या कह रहा है कि अगर हम एक को फिक्स कर दें, अब देखो किसका मास फिक्स है, यहाँ पे अपने को दिख रहा होगा ये वाला जो पार्ट है सल्फर और ऑक्सीजन में सल्फर वाला पार्ट देखो फिक्स है, दोनों में 32 ग्राम पार्टिसिपेट कर रहा है। तो अब पढ़ो फिर से, then the different masses of one element, जो डिफरेंट मास है जो और फिक्स मास के साथ दूसरे वाले के साथ कंबाइन कर रहा है वो सिंपल रेशियो में होगा। मतलब कि यहाँ पर अपने को जो ये दिख रहा है 32 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन और नीचे क्या दिख रहा है 48 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन, इनका अगर रेशियो निकाला जाए तो सिंपल रेशियो आएगा। कैसे आएगा वो देख लेते हैं। तो 32 इज टू 48 कर लेते हैं, तो यहाँ पर ये कट सकता है आसानी से। कैसे करेगा, 4 12 और 4 3, मतलब अपने को क्या दिखेगा टू इज टू थ्री के रेशियो में, और ये क्या है सिंपल होल नंबर रेशियो। ठीक है, अब इसको और भी एग्जांपल से समझते हैं। जैसे मान लो कल को आपसे बोला कि NaCl NaCl and KCl में क्या law of multiple proportion लगेगा? नहीं लगेगा। देखो टोटल कितने आ गए, थ्री एलिमेंट्स आ चुके हैं, इसमें अप्लाई नहीं होगा, ध्यान रखेंगे। ये टोटल थ्री एलिमेंट्स आ गए हैं क्योंकि दो एलिमेंट्स कंबाइन करके दो या दो से अधिक कंपाउंड बना रहे हैं। यहाँ पे कंबाइन होने वाले कौन है? सोडियम और क्लोरीन। यहाँ पे कौन है? पोटेशियम एंड क्लोरीन। तो दोनों अलग अलग आ गए यहाँ पे। अगर Na और Cl रिएक्ट करके दो अलग कंपाउंड बनाते हैं फिर अपन उसका चेक कर सकते थे। चलो एक और एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे मान लो नाइट्रोजन ने ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन किया, तो जब नाइट्रोजन ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या क्या बना सकता है वो मैं लिख रहा हूँ। एन टू ओ भी बना सकता है, एन ओ भी बना सकता है, एन टू ओ थ्री भी बना सकता है, यहाँ पे क्या बना लिया एन टू ओ फोर भी बना सकता है, एन टू ओ फाइव भी बना सकता है। मैंने आपके सामने इतना लिख दिया। अब क्या बोला जा रहा है कि जब नाइट्रोजन ऑक्सीजन रिएक्शन करके जो कंपाउंड बना, दो या दो से अधिक जो बना, तो एक का मास तो फिक्स है। तो देखो इसमें मास किसका फिक्स है, यहाँ पे अपने को देखो कितने नाइट्रोजन दिख रहे हैं, एन टू, यहाँ पे भी क्या दिख रहा है एन टू, यहाँ पे भी दिख रहा है एन टू, और यहाँ दिख रहा है एन टू, बट इसमें एन टू तो अपने को दिख नहीं रहा है। तो अपन क्या करें, दोनों को टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, एन टू एन टू, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। अब क्या हुआ, एक एलिमेंट का मास फिक्स हो चुका है क्योंकि सब में एन टू है। अब ऑक्सीजन का चेक कर लेते हैं, ठीक। अब ऑक्सीजन का चेक करोगे तो यहाँ पे फर्स्ट वाले में सिक्सटीन ग्राम प्रेजेंट है, दूसरे वाले में थर्टी टू ग्राम प्रेजेंट है, तीसरे वाले में फोर्टी एट ग्राम प्रेजेंट है, फोर्थ वाले में कितना प्रेजेंट है सिक्सटी फोर ग्राम, और फिफ्थ वाले में कितना हो जाएगा एटी ग्राम। तो अब इनका जब रेशियो निकालोगे तो आसानी से आपको निकल जाएगा। इसको कटो, इसको कटो, इसको, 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 तो one two three four five, that is जो फाइनल रेशियो आया one is to two is to three is to four is to five, तो सिंपल होल रेशियो आ चुका है। तो यही है Law of multiple proportion जिसे डाल्टन ने दिया था। लेकिन ध्यान रखें जो मैंने एग्जांपल दिया है आपको, जैसे मान लो कल को आपसे आपके सामने यहाँ पे लिख दिया के टू ओ और यहाँ पर लिख दिया है एन ए टू ओ, तो बताइए क्या इसमें Law of multiple proportion लगेगा? बिल्कुल भी नहीं लगने वाला है, ध्यान रखेंगे इस बात को। इसमें क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि इसमें पोटेशियम और ऑक्सीजन है और यहाँ पे सोडियम ऑक्सीजन आ गया, जैसा मैंने एन ए सी एल और के सी एल का एग्जाम्पल दिया था। तो चलिए नेक्स्ट हम लोग पढ़ने वाले हैं Gay Lussac law of gaseous volume. तो law of gaseous volume जिसे दिया था गे लुसेक ने, और इन्होंने क्या बोला था ये देखते हैं। It states that any gaseous chemical reaction, मतलब केमिकल रिएक्शन की तो बात हो ही रही है, साथ ही साथ एक और बात की ये गैस के लिए है, ठीक है। Always happen in a fixed simple volume ratio at same temperature and pressure. जैसे एग्जांपल से समझते हैं, जैसे मान लो कि एन टू के साथ रिएक्शन होती है एच टू की और अमोनिया का फॉर्मेशन होता है, ठीक।
और अमोनिया का जो फॉर्मेशन है कुछ इस तरीके से। तो इनका जो वॉल्यूम है वो फिक्स है। जैसे कि मान लो यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करूँ तो इसका क्या रेशियो होगा, वन। यहाँ पर देखो स्टोक्योमेट्रिक कोएफिशिएंट एकदम उसी से आप कॉन्सेप्ट लगा सकते हो। यहाँ पे क्या है थ्री और यहाँ पे क्या है टू। मतलब कल को अगर इसका वन वॉल्यूम अगर बात करें तो इसका थ्री वॉल्यूम होगा, तो इसका क्या हो जाएगा टू वॉल्यूम। मतलब अगर मैं बोलूँ कल को इसका एक लीटर पार्टिसिपेट कर रहा है तो आप इसका क्या बोलोगे थ्री लीटर और इसका क्या बोलोगे टू लीटर। मतलब कि यहाँ पर जो इनका वॉल्यूम है वो फिक्स रहेगा एट सेम टेम्परेचर और प्रेशर पे। जैसे कोई भी गैस अपन लेते हैं तो उनका एकदम जो वॉल्यूम रेशियो है वो फिक्स है, सिंपल वॉल्यूम रेशियो। देखो one is to three is to two आ गया। जैसे मान लो कि एक और एग्जांपल की बात करते हैं, यहाँ पर हमने लिखा एच टू की रिएक्शन किसके साथ हो गई, आई टू के साथ, और आई टू के साथ जब रिएक्शन हो गई तो अपने को मिल गया टू एच आई, ठीक। अब यहाँ पर ये गैस के लिए एप्लीकेबल है, सबसे पहले ध्यान रखेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात एक और कि जनरली बच्चे क्या करते हैं वो मास को भी यही मान लेते हैं। नहीं, मास की बात नहीं हो रही है यहाँ पे, देखिए ध्यान रखेंगे, मास यहाँ पर रेशियो की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे बात हो रही है वॉल्यूम रेशियो की, ठीक है। अब जैसे मान लो यहाँ पर मैंने इसका बोल दिया कि ट्वेंटी एम एल पार्टिसिपेट कर रहा है, तो आपको इसका भी क्या बोलना पड़ेगा, ट्वेंटी एम एल पार्टिसिपेट कर रहा है, और इसका क्या हो जाएगा फोर्टी एम एल। क्या समझ में आ रही है बात ये? मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो वॉल्यूम रेशियो है वो इसका फिक्स है, ट्वेंटी, ट्वेंटी और फोर्टी। मतलब अगर इन शॉर्ट अगर बात करें तो इसको हम लोग किस तरीके से लिख सकते हैं, इसका वन वॉल्यूम, देखो इसका स्टोक्योमेट्रिक कोएफिशिएंट, इसका स्टोक्योमेट्रिक कोएफिशिएंट और इसका, इसका भी वन वॉल्यूम और इसका टू वॉल्यूम, तो इसका रेशियो क्या हो जाएगा one is to one is to two. तो ये हुआ इस गे लुसाक लॉ का थ्योरी कि जो भी हम लोग गैसियस केमिकल रिएक्शन की बात करते हैं तो उनका जो वॉल्यूम होता है वो फिक्स होता है at same temperature and pressure. तो Avogadro law के अकॉर्डिंग क्या है ये देखते हैं नेक्स्ट, ये लास्ट है chemical, law of chemical combination का। It stated that under same condition of temperature and pressure, equal volume of all the gases contain the number of equal number of molecules. इसका मतलब ये कह सकते हैं कि जो वॉल्यूम ऑफ गैसेस होंगे वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हो जाएँगे, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स के। अब इसको किस तरीके से रिएक्शन में अप्लाई करना है वो देख लो, क्योंकि लास्ट दो जो मैंने combination law of chemical, chemical combination बनाया है वो आप जब लिमिटिंग रिएजेंट के बारे में जानोगे, जो मैंने लेक्चर टू में पढ़ाया है, तो वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा, उसका कॉन्सेप्ट उसमें है। तो अभी देखो, जैसे मान लो कि मैंने रिएक्शन लिख दिया एच टू प्लस, यहाँ लिख दिया एन टू और रिएक्शन होके क्या बना एन एच थ्री, ठीक। और यहाँ पर मैंने कुछ इसको टू से मल्टीप्लाई कर दिया और यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई किया तो हाइड्रोजन क्या हो जाएगा यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई हो गया, ठीक। अब अकॉर्डिंग टू गे लुसाक लॉ बात करें तो इसका अगर वॉल्यूम थ्री वी है तो इसका क्या होगा वन वी और इसका क्या होगा टू, मतलब कि इसकी वॉल्यूम तो ये है, इसका मोलर रेशियो देख लो, इसका यहाँ पे देख लो स्टोक्योमेट्रिक कोएफिशिएंट यहाँ पे वन है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे ये है। तो अब अगर वॉल्यूम ये है तो उसका मॉलिक्यूल्स भी वही हो जाएगा। तो मॉलिक्यूल्स के लिए क्या लिख सकते हैं अपन, इसके एन मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक, एन मॉलिक्यूल, इसके कितने पार्टिसिपेट करेंगे, सॉरी इसके थ्री एन, इसके कितने करेंगे एन मॉलिक्यूल्स, और इसके कितने कर लेंगे टू एन मॉलिक्यूल्स। तो इस तरीके से मतलब जो वॉल्यूम रेशियो हुआ, ये फर्स्ट वाला किसके अकॉर्डिंग हमने लिख लिया गेलुजेक लॉ, और सेकंड किसके अकॉर्डिंग लिख लिया एवोग्रेडो के अकॉर्डिंग। तो इसके मतलब ये हुआ कि इसका जो रेशियो है क्या हुआ three is to one is to two, और इसी रेशियो में जो रेशियो में वॉल्यूम मिलेगा अपने को उसी रेशियो में अपन मॉलिक्यूल्स की बातें कर सकते हैं। और हमने lecture 1 में क्या देखा है कि अगर मॉलिक्यूल्स पता है तो नंबर ऑफ एटम भी पता कर सकते हैं। तो चलिए अब कुछ क्वेश्चंस की बातें कर लेते हैं। यहाँ पे लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन क्या हुआ, कंप्लीट हुआ। तो इस क्वेश्चन को देखते हैं, which of the following pair of compound will illustrate about law of multiple proportion. तो मल्टीपल proportion आपको याद होना चाहिए पहले कि वो मल्टीपल proportion क्या था, और उसके बाद मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन लिख रहा हूँ। ऑप्शन देखें M G C L two और यहाँ पे मैंने लिख दिया है कि B A C L two, ठीक है, बी ई सॉरी। नेक्स्ट मैंने क्या लिख दिया यहाँ पे बी में कि यहाँ एच टू ओ है और यहाँ डी टू ओ है, और यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया एन ए सी एल है और यहाँ के सी एल है, और नेक्स्ट मैंने लिखा है पी सी एल थ्री है एंड पी सी एल फाइव है। तो आपको बताना है कि इनमें से लॉ ऑफ मल्टीपल proportion कौन प्रूव कर रहा है। तो हमने क्या उसमें पढ़ा था कि अगर ए और बी आपस में रिएक्ट करके दो या दो से अधिक कंपाउंड बना रहे हैं, उसके बाद की कहानी थी कि उनका जो रेशियो होगा वो सेम होगा। तो अब यहाँ पर देखते हैं M G C L B E C L total three elements आ रहे हैं, ये तो नहीं हो सकता। सेकंड देखते हैं हाइड्रोजन ऑक्सीजन ड्यूटेरियम, ये भी नहीं हो सकता। थर्ड देखते हैं सोडियम क्लोरीन एंड पोटेशियम, ये भी नहीं हो सकता। यहाँ देखें तो फॉस्फोरस और क्लोरीन, फॉस्फोरस क्लोरीन, तो यहाँ पे P C L three P C L five, एक का मास फिक्स है और सी एल थ्री और सी एल फाइव दोनों का जो रेशियो निकालेंगे वो सिंपल रेशियो हो जाएगा। दैट इज यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि फोर्थ वाला ही आंसर हो जाए। तो चलिए एक और क्वेश्चन जो आपको खुद से करना है, लेकिन मैं थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ इसमें क्या है। इस क्वेश्चन में आपको प्रूफ करना है law of conservation of mass को, जिसमें हमने ये पढ़ा था mass can neither be created nor be destroyed. किसी भी केमिकल रिएक्शन में जो रिएक्टेंट का वेट होता है वही प्रोडक्ट में टोटल अगर रिएक्शन कंज्यूम हो रहा है तो प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा, मतलब कि जो वेट है वो कांस्टेंट रहेगा, जो मास है रिएक्टेंट का वो कांस्टेंट रहने वाला है। तो इस रिएक्शन में कैल्शियम कार्बोनेट दिया गया है जिसको हम लोगों ने हीट किया है, और हीट करने का साइन कुछ इस तरीके से होता है जिसमें अपने को कैल्शियम ऑक्साइड के साथ कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन हो रहा है। अब कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो 10 ग्राम है और कैल्शियम ऑक्साइड जो है यहाँ पर 5.6 ग्राम है और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो 4.4 ग्राम है। अब आपको क्या करना है, इसको खुद से प्रूफ करना है law of conservation of mass को। तो आज के टोटल लेक्चर में हम लोगों ने क्या कवर कर लिया, law of chemical combination. Next lecture में हम लोग नए टॉपिक से स्टार्ट करेंगे।